बोकारों के सीटी सेंटर स्थित कोजी स्विट्स फाइरिंग मामले में पूलिस ने सनलिप्ट चार अपराधियों को गिरफतार कर लिया इसकी जानकारी बोकारों के स्पी चंदन कुमार जहां ने सुकुरुवार को प्रेस कॉन्फरेंस में दी एस्पी ने कहा कि अपराजियों ने नया गैंग बना कर दर्शत फैलाने के उद्देश से फाइरिंग की थी खबरे हजारी बाग के लिए हमारे बुकारो समवादाता की रिपोर्ट 27 अपरेल को सोचना मिली कि कुछ अपराद कर्मी और यह उमीद था कि यही अपराद कर्मी है जो पोजी स्विट्स में जिन्होंने फाइरिंग की है वो बुकारो में फिर एसेंबल हुए है कुछ अपराद को करने के लिए उसको लेके कल साम में रेड किया गया सिटी एरिया में जिसमें की तीन मुख अपराद कर्मी एक कौसल बिहारी कौसल बिहारी पहले भी एक 302 के केस में वांटेड है लगभग एक साल पहले की घटना है दुन्दीबाग के ही केस था जिसमें बांकी अभ्यूक्त जेल में है और वो एक वांटेड है दूसरा गौरत तिवारी और तीसरा अमित महली यह तीनों अभ्यूक्त जमा थे उनके पास से इस तरह आप लोग देख रहे हैं कारवाइन पिस्टेल जो राउंड है अन्य किया गया पूस्ताच किया गया तो इन्होंने कंफेस किया कि फंद्रतारी की घटना इन्होंने और एक दो और अपराद कर्मी है जो विहार से विहार चेत्र में वहां के रहने वाले हैं अभी डिस्ट्रोज हम लोग नहीं कर सकते हैं तो तीन यह लोग और दो तीन और हैं जो विहार के रहने वाले हैं इन्होंने इस क्राइम को इग्सक्यूट किया था पर डिटेल जब इन से पूश्टाच की गई कि आखिर किया क्यों गया आखिर कोजी स्विट्स को ही क्यों टार्गेट किया गया तो उसमें एक और अपराद करनी जो बबलू कीलो उर्फ आस्थ उस गौतम जो आरिया विहार में बिल्डिंग का काम करता है उसका भी नाम आया कि कहीं न कहीं प्लैनिंग उसकी भी थी इन फैक्ट उसी की थी प्लैनिग उसको अपने काम को संचालित करने में दिकत हो रही थी तो वो चाह रहा था को एक दो इस तरह के छबी के लोग मेरे साथ जूरे तो मेरा काम आसान होगा तो उसी ने कॉसल बिहारी को संपर किया और एक काम दिया जिस्ते की इन लोग का भी एक पब्लिक में हो कि इस तरह के अपराद यह लोग कर रहे हैं जिससे उसको भी अपना बिजनेस को बढ़ाने में मदद मिले तो पूरे प्लाइनिंग में कॉंस्पिरेसी में वह बहुत प्राइम रोल बबलू की लोग का था जो कुल मिला के चार अपराद कर्मी हैं कॉसल बिहारी गौरब तिवारी अमित महली और आसोतोस गौतम उर्फ बबलू की लोग कुल मिला के यह एक ग्रूप इमर्जिंग ग्रूप के रूप में अपने आपको तयार कर रहते कि कोई घटना हो जिसे लोगों में थोड़ी फियर हो और आगे जाके वो और इक्स्टोर्शन कर सके